हलो माई डियर फ्रेंड्स आप सभी का हमारी चैनल करेंटी श्रडी पर स्वागत है दोस्त हम आपसे बात करेंगे अप्लाइड मैथमाटिक सेकंड के पार्ट नमबर 72 की तो यहाँ पर दोस्त आपका अप्लिकेशन आप इंट्रिगेशन चल रहा है तो यहाँ पर समा कलन के जो अनपरियोग है उस टापिक का हम बात कर रहे हैं और इससे पहले मैंने आपको 71 वीडियो अप्लोड कर देगा और डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक है क्लिक करें और सभी वीडियो आप देख सकते हैं दोस्त हम बात कर रहे हैं आप आज की वीडियो पे पहले कुश्चन की जैसा स्क्रिन पर आप देख सकते हैं एकस स्क्वार प्लस वाइ स्क्वार इजकल टू नाइन की परीधी समा कलन वीधी से ग्याद करें पिछले वीडियो में आप सभी का इस पर टापिक पर भी कमेंट था कि सर हमारा आपका वीडियो का क्वाल्टी अच्छा नहीं है अर था दोस्तो उस वीडियो में हमने ध्यान नहीं दिया आपको वीडियो अपलोड करने के बाद पता चला कि वो 240 में ही आपको only दिख रहा था तो मैंने यहाँ पर वीडियो में थोड़ा quality में increase किया है, हो सकता है, आप इसको देखेंगे तो बताईएगा comment करके तो हाँ, तो दोस्त पहला question आपका है x square plus y square is equal to 9 कि परिद समा कलन विधी से ग्याद करें तो इसको कैसे solve करेंगे तो आइए solve करते हैं तो पहला step इसमें यह होता है कि step by step आइए करते हैं, तो पहला step इसमें यह होता है दोस्ते जो आपको equation दी रहती है जैसे आपको दिया है x square plus y square is equal to 9 इसको हम equation number 1 लेते हैं इसको आप differentiate कर दीजे x के respect में differentiate करेंगे 2x plus 2y dy by dx equal कितना हो जाएगा 0 अर्था दोस्त आप इसमें से dy by dx निकालेंगे तो यह 2,2 आप कामल लेकर यह पूरा 0 हो जाएगा और x आपका positive है इधर आएगा तो minus x होगा minus x upon y तो आपको dy by dx की value कितनी मिल गई आपको dy by dx की value कितना मिल गया minus x upon y अब आपको यहाँ पर next step यह होता है आपको निकालना होता है dy by dx का whole square क्या निकालना होता है दोस्त dy by dx का whole square मतलब 1 plus dy by dx का है या फिर आप dy by dx का whole square plus 1 हम आपको पूरा ही निकाल देते हैं आप निकालिए अंडरूड 1 प्लड डिवेबर डिएक्स का whole square आपको निकालना है कैसे निकालेंगे यह step होता है ठीक पहले में differentiate दूसरे में आपको यह निकालना है तो डिवेबर डिएक्स की value आपने निकाला जो दोस्तों माइनस एक्स आपन वाई निकाला इसका whole square करेंगे प्लस क्या 1 चूकि यह 1 दिया था उसी घौम ने यहाँ पर put कर दिया उसके बाद next step यहाँ पर यह होता है आपका कि यहाँ पर आपका उपर हो जाएगा x square नीचे आपका y square यह plus 1 आगे दोस्ति यहाँ पर क्या होगा अब आपको इसको ध्यान समझना है आगे यहाँ पर x square प्लस y square is equal to 1 हो गया आगे यहाँ पर दोस्तों उपर आपका हो जाएगा आपका उपर हो जाएगा x square प्लस y square और नीचे आपका only बचेगा y square और यह पूरा क्या है यह root के अंदर है अब देखें द्यान से गर आप देखें तो x square plus y square is equal to जो आपका question दिया था वही दिया था तो आपको इसकी जगापन 9 रखना है चुकि इसके बराबर कितना है 9 तो उसकी equal में आप रखेंगे 9 लेकिन किसके अंदर root के अंदर आप 9 दिखेंगे 9 minus x square आसा करते हैं यह चीज़े आप clear समझ चुके होंगे ओकी दोस्त आगे चलते हैं यह आपको यहां पर हाँ आपको दिख रहा है यहां पर आपको क्या हो जाएगा दोस्त 3 अपान 9 minus x square यह किसकी value प्राप्त हुई यह आपने निकाला दोस्त अंदर root 1 plus dy by dx का whole square इसकी value आपने निकाला ऐसा क्यों निकाला जाता है यह आपको आगे solution में यह चीज़े आपने पिछला वीडियो देख्या हुआ तो clear आपको पहला क्या करता है डी वाइब डी की integration लगाते हैं फिर आपको लिखना होता है 1 plus dy by dx का whole square और किसके अंदर यह root के अंदर into dx यह चीज़ आपको निकालना है यह आपका formula होता है और यहाँ पर आपको रखना है 1 plus under root 1 plus dy by dx का whole square into dx की value आपने कितना निकाला है 3 upon 3 upon under root 9 minus x square into dx इतना आपने यहाँ पर put up कर दिया बात यहाँ पर यह आती है दोस्ते कि यहाँ पर यह होता है कि आपको limit रखना है limit कैसे check करते हैं या रखते हैं इसको सबजिए अब यहाँ पर limit की बात करें तो अगर आप वहाँ पर y बराबर 0 रख देते हैं तो दोस्त x की value कितनी आ जाएगी x की value आपको plus minus 3 मिल जाएग यह कह क्या रहा है वृत किस परकार से बना है देखिए इस चीज को समझेए यहाँ पर आपका एक circle है यह आपका क्या है दोस्त यह circle है एक मर्ट यह आपका क्या है यह आपका circle है और इस circle में आपको जो points होते है वो आपको समझना है यहाँ पर क्या होता है दोस्त माल लीज होगा यहां पर क्या होगा आपका यहां पर आपका 0 कामा A होगा यहां पर कितना होगा दोस्त यहां पर आपका माइनस A कामा 0 होगा और नीचे आपका D-point पर कितना हो जाएगा D-point पर आप जैसे देखें यह आपका x-axis है यह दूरी कितनी है यहाँ पर आप देखेंगे तो यह दूरी आपका जैसे a कामा आपने यहाँ पर 0 लिख दिया यहाँ पर आपने कितना लिख दिया a कामा 0 लिख दिया और इस साइड में आप देखेंगे तो यहाँ पर आपका हो जाएगा 0 से 3 तो simply यहाँ पर limit आप लेग देंगे 0 से 3 आपकी यह limit हो गई 0 से 3 आगे solve करते हैं एक मतम आपको पूरा क्लियर दिखाते हैं लिमिट आपको कितना हो गया 0 से 3 आपका limit हो आप y को 0 रग दीजे आपकी जो limit आएगे वो limit होगा आगे चलते हैं अब आपको very simple है दोस्त यहाँ पर 3 बाहर हो जाएगा integration 0 से 3 dx upon under root 9 minus x square इतना आपको यहाँ पर समझना होगा यह आपका यहाँ पर इतना आ गया ठीक है अब इसका क्या करते हैं आपको यहाँ पर 3 हो जाएगा यह आपको दोस्त 1 upon under root a square minus x square का एक फार्मूला होता है आपको पता होना चाहिए होता ह दोस्त क्या sin inverse x by a plus c तो आपको simply लिख देना है sin inverse x upon कितना होगा 3 इसका a square मतलब 3 का square यहाँ पर करेंगे तो sin x by 3 और इसका limit आप कितना लिख देंगे 0 से 3 इतना आपका यहाँ पर complete हो गया आगे यहाँ पर क्या होगा दोस्त यह आपका 3 हो जाएगा और यहाँ पर sin inverse x by 3 ह है तो यह अपका sin inverse 3 by 3 minus sin inverse यह आपका कितना हो जाएगा 0 हाँ यह तो आपका clear 0 हो जाएगा अब यह आपका हो जाएगा 3 और यहाँ पर दिखिए sin inverse x 3 by 3 का मतलब दोस्त कितना होगा 1 और sin inverse 1 मतलब यह π तो हैं नहीं दोस्तर वृत का एक तो हैं रित में कितने भाग हैं? इतना आ गया, 6 pi, यह आपका दोस्त, यहाँ पर आप देख लिजी, यह complete आपका answer आ चुका है, 6 pi इसका answer है, limit आपका 0 से 3, जो radius दी रहती है, वही आपका 0, 0, आपकी यहाँ पर क्या होता है, केंदर होता है, limit आपकी जो radius दी है, वही आपकी limit होती है, तो 0 से 3 आपको limit लेना होता है, और तीसरे step में आपको यह limit को रखना होता है, और आपका answer, मतलब कि यह जब आप अंडर root 1 पर डिववडिक्स का whole इसको निकाल लेते हैं, तो इसको आप क्या कर दीजे, इसका integration कर दीजे, limit को लगा कर, अब चलते हैं, next question की और, यह question आपका complete, इसका 6 pi answer आया है, दूसरे question की बात करें, तो दोस्तों, दूसरा question आपको दिया है, x is equal to theta minus sin theta, हाँ, और y is equal to आपको दिया है, कितना दोस्तों, 1 minus cos theta, हाँ, और आपको कह रहा है कि theta बराबर 0 से 2 pi के बीच, के बीच, के बीच, आपको कह रहा है, arch, arch इसमें हिंदी में इसको महराब बोलते हैं, arch की लंबाई ग्याद कीजिए, लंबाई ग्याद करें, अब समझे कुश्चन को, question में पहला step इसमें क्या होता, इस ताइप के question में, पहला step क्या होता, इसको समझे, कुश नहीं करना द theta, sine theta, equation number 1, इसका तुरंत आप integration कर जीजे, किसके respect, integration नहीं दोस्ते, differentiation, किसके respect में theta के, तो dx upon d theta, 1 minus cos theta, हाँ, और ये आपका आगया, equation number ये, आपने dx by d theta निकाल लिया, अब equation number 2 आप लिखेंगे, y is equal to 1 minus cos theta, equation number 2, इसका कर दीजे, तुरंट differentiation आप, y का किसके, theta के ही respect में, dy upon d theta, dy upon d theta, equal, ये हो जाएगा, दोस्तो, cos theta का क्या होता है, आपका 1 का दो 0 हो गया, cos का पर differentiation, minus sin theta होता है, minus minus क्या हो जाएगा, plus, तो ये आप क्या आगया, मतलब पहला आपने जो निकाला, वो आपका dx upon d theta आगया, 1 minus cos theta, dy by d theta आपने निकाला, ये कितना आगया आपका, ये आपका आगया, दो sin theta, अब आपको तीसरा हिष्टे पीए करना होता है, दोनों को differentiate करा, तीसरा हिष्टे पीए करना होता है, तुरंत आपको यहाँ पर एक formula लिखना है, limit लगाना है, limit आपको 0 से 2 pi दिया गया, आप question देख लिचे, 0 से 2 pi के बीच, आर्ट की लंबाई ज्य अब simply इसको क्या कर दीजे दोस्त, इसका integration कर दीजे, इसके value को put करके इसका integration कर दीजे, तो आइए value को put करते हैं, इसका integration कर देते हैं, तो dx upon d theta का, पहले आप root लगाईए, dx upon d theta की value आपने निकाला, 1 minus cos theta का whole square, प्लस d by by d theta की value आपने निकाला, sin theta, तो sin theta का whole square, और यह d theta, औ और आपका limit हुआ 0 से pi, अब इसको आप solve कर लिजे, answer, आई ये solve कर लेते हैं, 0 से 2 pi दोस्त हो गया, ये हो जाएगा 1 प्लस cos square theta, इसको open कर दीजे, a-b का whole square, 1 a square पर b square पर 2 a b, तो 1 प्लस cos square theta ये हो जाएगा, minus 2 cos theta, ये आपका कितना हो जाएगा, sin square theta और बाहर आपका d theta, आग जूड़कर कितना हो जाएगा, 1, तो 1 प्लस 1 आपका हो जाएगा, 2 minus 2 cos theta, मैं एक एक point आपको लिख दे रहा हूँ, जिससे आपको कोई confusion न हो, अब इसमें से आप 2 कामल लेंगे, और 2 को हम बाहर लेंगे, तो 2 बाहर लेंगे, तो 2 बाहर लेंगे, तो आपका root 2 हो जाएग 0 से 2 pi था, 0 से 2 pi और root आपका बाहर हो गया, अंदर बचेगा root के, 1 minus cos theta और यहाँ पर क्या बचेगा, d theta, अब आपको निश्ट इश्टेप यहाँ पर root 2 है, 0 से 2 pi है, इस 1 minus cos theta का एक formula आप ऐसा लगाएगे, जिससे 1 आपका cancel हो जाएगे, तो उसका एक formula यह होता है, दोस्त आपका plus 2 sin square theta by 2 हो जाएगा, और यह आपका हो जाएगा, d theta, इसका formula आप लगाएगे, 1 minus 2 sin square theta by 2 रखेंगे, तो चुको minus multiply होगा, तो अंदर क्या होगा, प्लस यह वाला हो जाएगा, अब 1, 1 आपके दोनों यह cancel हो जाएगे, और इसमें कभी एक root 2 बाहर निकलेगा, तो root 2 into root 2 हो जाएगा, आसा करते हैं यह चीज़े आप समझ रहे होगे, ठीक है, फिर आपका 0 से 2 pi हो गया दोस्त, अब यहाँ पर आपका sin square theta है और उपर root लगा है, तो इसलिए आपका square root को हटा देगा, तो आपका बचेगा sin theta by 2 और क्या हो गया, d theta, इतना तो आपको यहाँ प जो होगा, वो 0 से 2 pi, 0 से 2 pi, sin theta by 2 और आपका क्या है, d theta, इतना आपका यहाँ पर complete है, ठीक है, आगे हम यहाँ पर इसको आगे बढ़ाते हैं, इतना आपका यहाँ पर आचुका है, इसको क्या करते हैं दोस्त, आपका 2 हुआ, अब यहाँ पर इसको sin theta का आप बताए, sin theta का integration होता है, minus cos theta by 2, sin theta by 2 का integration क्या होता है, minus cos theta by 2, और यहाँ पर limit कितना होगा, आपका 0 से 2 pi, limit क्या होगा, 0 से 2 pi, लेकिन यह चीज का ध्यान रखिए, sin theta by 2 है, तो यहाँ पर आप इसका theta by 2 का भी आपको t मानना पड़ता है, ठीक है, चुकि यहाँ पर आपको पता है कि अगर theta है, तो simply आप cos theta लिग देते हैं, लेकिन और other कुछ भी आता है, तो इसका आपको यहाँ पर integration करना होता है, तो यहाँ पर theta by 2 कमालेंगे, मतलब d theta is equal to 2 dt आ जाएगा, हम इसको directly यहाँ पर लिग देते हैं 2 dt, अब यहाँ पर limit यहाँ पर आप put up करेंगे, तो आपका हो जाएगा cos 0 और into 2, अब यहाँ पर dt आपका खतम, आपको limit आपने रख दिया, आपका काम खतम हुआ, dt काम खतम, अब यहाँ पर दोस्त क्या हो जाएगा, यह आपका minus 4 हो गया, यह minus 4 हो गया, और यहाँ पर cos 2 2, मतलब cos pi, cos pi के मतलब दोस्त कितना हुआ, यहाँ पर आपका cos pi minus cos 0, यह theta नहीं है, यह 0 है, ठीक है, चुकिए limit हमने put up कर दिया, आगे दोस्ता आपका minus pi हो जाएगा, और यह आपका minus 1 होगा, यह minus 1 होगा, और बाहर आपका minus 4 है, और यह आपका minus 2 हो जाएगा, और multiply होके आपका 8 answer आ जाएगा, आप यहाँ पर complete कर लिजिए, आपका 8 1 8 1 इसका क्या, 8 unit इसका complete answer आज को है, तो यहाँ पर आपका question किस type का था, आप देख लिजिए, यह question आपका था, इसमें यही पूछा गया था, हाँ, यह तो पहला question था दोस्त, दूसरा question आपका इस type का था, कि इसमें आपसे पूछा था, कि 0 से 2 pi के बीच आर्ज की कीजिए, और आपको हमने बताना चाहेंगे, applied mathematics second का, description में playlist का link मैंने दिया, वहाँ पर देख सकते हैं, एक बात कहना चाहेंगे, इस type के question जो सोते हैं, आपको 1-2 meter से all लगते हैं, तो आप other method से भी question को आप लगा सकते हैं, धन्यवाद.